Welcome back to your channel friends. तो आप सभी भारतवासियों को बहत्तरवां गणतंत्र दिवस का हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे सिर्फ थ्री कॉमन क्वेश्चन पूछूंगा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ये जो फ्लैग है indianflag, इस indianflag में टोटल 24 आपका ये स्पोक्स होता है, तो 24 स्पोक्स ही क्यों होता है। सेकंड क्वेश्चन रहेगा कि ये स्पोक्स का कलर ब्लू ही क्यों होता है। और थर्ड सबसे इंटरेस्टिंग है कि ये जो आप फ्लैग देखते हैं जिसमें फर्स्ट में आपको सैफरॉन, सेकंड में आपको वाइट और थर्ड में आपको ग्रीन दिखता है, तो ये ऐसा क्यों होता है। ये क्रोनोलॉजिकल जो ऑर्डर है इसका, पहले सैफरॉन, वाइट और ग्रीन ही क्यों होता है। तो इन सब के बारे में हम लोग इसका आंसर जानेंगे। ये सबसे थ्री इंटरेस्टिंग फैक्ट भी है। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट का आंसर हम लोग। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोगों का जो ये चक्र है indianflag में, इसमें 24 स्पोक्स ही क्यों होता है। तो 24 स्पोक्स जो है वो हम लोगों को बतलाता है 24 आवर, ठीक है। हम लोगों के टाइम में घड़ी में देखिएगा कि टोटल कितना 24 आवर होते हैं, ठीक है। तो 24 आवर को वो इंडिकेट करता है फर्स्टली। और सेकेंड क्वेश्चन जो था मेरा, और साथ में ये भी देख लीजिए 24 आवर होता है। और आपने वो पोएम पढ़ा होगा, इन देश का प्यारा झंडा ऊंचा सदा रहेगा, जिसमें आपको मेंशन भी किया है कि कहते हैं यह चक्र हमारा कदम ना कभी रोकेगा। That means वो टाइम को बता रहा है कि आपको कभी नहीं रोकेगा, एक दिन में 24 आवर है और आपको 24 our continue चलना है, ठीक है। तो ये चक्र इंडिकेट कर रहा है 24 आवर को। सेकेंड है जो मेरा क्वेश्चन था कि ये ब्लू कलर का ही क्यों है। तो ब्लू कलर का एकदम सिंपल कॉमन सा आंसर है कि आप जब हाइट पे जाते हैं या जैसे प्लेन से जा रहे हैं कहीं, तो आप जब फ्लैग में देखेंगे ये ब्लू कलर, तो अभी आपको ये जैसे स्काई दिख रहा है, ये स्काई भी पूरा ब्लू होता है और ओशियन जो होता है वो भी ब्लू होता है, इसीलिए उसका, इसका जो चक्र का कलर जो है वो ब्लू रखा गया है। उसके बाद थर्ड मेरा जो क्वेश्चन था कि ये जो ऑर्डर है इसका कि फर्स्ट में सैफरॉन होना, सेकंड में वाइट होना और थर्ड में ग्रीन होना ही क्यों है। इसको देखिए क्लियर करते हैं। फर्स्ट में सैफरॉन कलर क्यों है, देखिएगा जब भी आप दिया जलाते हैं तो दिया का जो लौ जलता है, लौ जो जलता है तो लौ का ऊपर में जो आपको दिखेगा वो सैफरॉन कलर का दिखेगा। तो सैफरॉन मतलब हल्का रेड टाइप में दिखता है, तो इसीलिए सबसे टॉप में फ्लैग में सैफरॉन कलर को रखा गया है। बाकी तो पता ही है कि केसरिया जो है बल भरने वाला है, सैम्बल जो है वो केसरिया ताकत का है सैम्बल, ठीक है। लेकिन ऊपर में ही क्यों है, इसके पीछे का रीज़न ये है। उसके बाद जैसे सूर्य उदय होता है सुबह सुबह, सनराइज़ होता है, तो भी वो भी आपको दिखता है एकदम सैफरॉन कलर का, ऊपर में एकदम रेड कलर का दिखता है, इसीलिए उसको रखा गया है। नेक्स्ट आते हैं वाइट में। तो वाइट में देखिए क्या है कि वाइट का कलर सफ़ेद है, शांति का प्रतीक है, इसको बीच में रखा गया है। और ये जो ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर को सबसे नीचे क्यों रखा गया है, तो यहाँ पर भी वही है, अगर जब आप हाइट में जाइएगा और वहाँ से देखिएगा तो आप लोगों को क्या दिखता है, ज़मीन जो है, लैंड एरिया जो है वो नीचे नज़र आता है, तो ज़मीन कैसा हरा भरा दिखता है, इसीलिए हरा रंग को नीचे रखा गया ताकि इससे रिलेट कर सके, हाइट से फ्लैग को देखने पे हरा रंग और इससे रिलेट कर जाए, इसीलिए हरा रंग का नीचे है। यही इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है, सबसे first saffron, then white, then green. तो I think आप लोगों को ये फैक्ट का अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को साथ ही सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।